नमस्कार मित्रों, जय माता दी। आज मैं आपको 25 अक्टूबर मंगलवार को लगने वाले Surya Grahan के विषय में बताऊंगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस Surya Grahan को ग्रस्तास्त खंडग्रास Surya Grahan कहेंगे और यह Surya Grahan 25 अक्टूबर मंगलवार को दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट पर प्रारंभ होगा और इस दिन शाम को छः बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगा। भारत में यह Surya Grahan भारत के पूर्वी राज्यों को छोड़ के पूरे भारत में दिखाई देगा और भारत में यह Surya Grahan 25 अक्टूबर मंगलवार को शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर प्रारंभ होगा और इसी दिन शाम को छः बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त होगा। और जम्मू कश्मीर में यह Surya Grahan 25 अक्टूबर मंगलवार को शाम चार बजकर सत्रह मिनट पर प्रारंभ होगा और इसी दिन शाम को पाँच बजकर चौंतालीस मिनट पर समाप्त होगा। ग्रहण के 12 घंटे पहले ही सूतक लग जाता है, यानी 24 की रात्रि और 25 की सुबह दो बजकर तीस मिनट पर इस ग्रहण का सूतक प्रारंभ होगा। और ग्रहण काल में विशेषकर गर्भवती महिलाओं ने विशेष ध्यान रखना है। उन्हें नाखून, बाल, फल, सब्जी आदि नहीं काटनी चाहिए और सूरज की उनके ऊपर छाया नहीं पड़नी चाहिए। घर में एकांत में रूम में बैठकर, कमरे में बैठकर भगवान सूर्य के मंत्र स्तोत्रों का पाठ करें। जो आपको मंत्र आता है उनका पाठ करें, नहीं तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। मन में अच्छे विचार लाएं और आने वाली संतान को जो है इसका लाभ होता है। और सूतक काल में वृद्ध, बालक, रोगी अथवा गर्भवती महिलाएं जो है कुछ खा पी सकते हैं। ग्रहण काल में कुछ भी नहीं खाना चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद गर्म पानी से नहीं नहाना चाहिए। और बालक, वृद्ध, रोगी अथवा गर्भवती महिलाएं गर्म पानी से स्नान कर सकती हैं। सूतक काल से पहले ही खाने पीने की वस्तुओं में और जैसे अचार, मुरब्बा, पानी, सूखा राशन, उनमें कुशा डाल दें। और ग्रहण के समय पवित्र नदियों, सरोवरों पर जाकर स्नान करें, दान पुण्य करें, आपको लाभ होगा। शास्त्रों के अनुसार 26 अक्टूबर सूर्य उदय के बाद ही स्नान कर कर भोजन ग्रहण करना चाहिए, अगर आपका स्वास्थ्य ठीक है तो। और ग्रहण काल में अपने इष्ट देव की आराधना कर, करने से लाभ होता है। और घर में रहकर ही एकांत में भगवान का ध्यान करें, पूजा पाठ करें और सूखा राशन अथवा दक्षिणा घर के आसपास जो ज़रूरतमंद लोग हैं, ग्रहण के बाद उनको भी कुछ ना कुछ दान अवश्य करें। जय माता दी।